देखो, मैंने देखा है एक सपना। जी हाँ दोस्तों, आप एकदम सही सोच रहे हैं। ये फ़ेमस सॉन्ग साल 1981 में आई फिल्म Love Story का है, जिसमें इस तरह के कई और रोमांटिक सॉन्ग को फिल्माया गया था। साथ ही फिल्म की कहानी ने भी दर्शकों के बीच अपनी गहरी छाप छोड़ी थी और फिल्म में सभी कलाकार अपने किरदार को बेहद खूबसूरती से निभाते हुए नजर आए थे। वहीं एक किरदार था Bunty Mehra का, जो फिल्म का मुख्य किरदार होता है। लेकिन दोस्तों, Bunty Mehra का किरदार निभाने वाले अभिनेता आज कहाँ हैं, क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं? अगर आप भी इनके बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें। और साथ ही Bollywood industry के इस जबरदस्त कलाकार के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। फिल्म Love Story में Bunty Mehra का किरदार निभाने वाले अभिनेता का रियल नेम Kumar Gaurav है। इनका जन्म 11 जुलाई 1960 को UP के Lucknow शहर में हुआ था और यहीं से इन्होंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट की। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये Bollywood industry के Jubilee Kumar यानी कि Rajendra Kumar के बेटे हैं। अगर बात करें इनके शानदार अभिनेता की acting career के बारे में तो इन्होंने अपनी acting career की शुरुआत साल 1981 में आई फिल्म Love Story से की थी और इनके अभिनय करियर की पहली फिल्म पिता यानी कि Rajendra Kumar ने ही प्रोड्यूस की थी। यहाँ तक कि इस फिल्म में Rajendra Kumar अपने बेटे Kumar Gaurav के साथ अभिनय करते हुए भी नजर आए थे। इस फिल्म में Kumar Gaurav की एक्टिंग को इतना ज्यादा पसंद किया गया था कि उनके फैंस इनकी एक झलक पाने की ख्वाहिश रखने लगे थे। यहाँ तक कि इनके स्टाइल को भी खूब पसंद किया गया था। हालांकि Kumar Gaurav को साल 1951 में आई फिल्म तराना में भी सहायक अभिनेता के तौर पर अभिनय करते हुए देखा गया है, लेकिन फिल्म Love Story में काम करने के बाद Kumar Gaurav रातों रात एक ऐसे चमकते सितारे बन गए थे जिसे बनने के लिए लाखों लोगों को कई साल लग जाते हैं। बस इसके बाद क्या था, Kumar Gaurav लगातार अपने acting career की ऊंचाइयों को छूते हुए नजर आए थे। इनके पीछे कई हिंदी फिल्मों की लाइन लग गई, जिसमें तेरी कसम, नाम, बेगाना और एक से भले दो जैसी कई सुपरहिट फिल्में शामिल हैं। लेकिन वो कहते हैं ना कि एक ना एक दिन वक्त सबका बदलता है और ऐसा ही कुछ हुआ अभिनेता Kumar Gaurav के साथ। कुछ सालों बाद जैसे जैसे Kumar Gaurav acting career डूबने लगा और ये लगातार एक्टिंग की चकाचौंध भरी दुनिया से दूर होने लगे थे। इन्हें लास्ट टाइम 2009 में आई short comedy film my daddy strongest में अभिनय करते हुए देखा गया था। इसके बाद ये किसी और फिल्म में काम करते हुए नजर नहीं आए। अगर बात करें इनके निजी जीवन की तो इन्होंने साल 1984 में अभिनेता संजय दत्त की बहन नम्रता दत्त के साथ अपना घर बसाया था और इस शादी से इनकी दो प्यारी बेटी हैं जिनका नाम सांची कुमार और सिया कुमार है। लेकिन आज Kumar Gaurav को फिल्मी मैदान से दूर हुए लगभग 11 साल कंप्लीट हो चुके हैं और इन बीते सालों में Kumar Gaurav काफी ज्यादा बदल चुके हैं।
ये आज फिल्मी मैदान में भले ही अपने पिता जैसा स्टारडम ना बना पाए हों, लेकिन इस बात का इन्हें कोई मलाल नहीं है। वहीं आज ये फ़ेमस बिजनेसमैन के नाम से जाने जाते हैं। खबरों के मुताबिक मालदीव में इनका अपना एक ट्रैवल बिज़नेस है और इसके अलावा ये कंस्ट्रक्शन बिज़नेस भी संभालते हैं। अगर बात करें इनके लुक्स के बारे में तो ये आज पहले से काफ़ी ज़्यादा अलग दिखाई देते हैं। आज इन्होंने अपनी लगभग उनतीस साल की उम्र कंप्लीट कर ली है और इनके फेस पर बुढ़ापे की झुर्रियाँ भी साफ़ देखी जा सकती हैं, जैसा कि आप इन तस्वीरों में भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको फिल्म Love Story में अभिनेता गौरव कुमार का किरदार कैसा लगा था? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और साथ ही Bollywood industry से जुड़ी ऐसी चटपटी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।